अब घर पे धेर सारे money plants तो लगा लिये होंगे आपने ये सोच कर कि इसे लगाने के बाद पैसा ही पैसा होगा पर ऐसा कुछ हुआ नहीं बट अगर वही पैसा stock market में invest किया होता तो stock market basically वो जगह है जहां से आप किसी भी listed company के shares को खरीद कर या बेच कर actually अच्छे return कमा सकते हो for example बजाज finance का 2009 में एक share था 6 रुपे 31 पैसे का और आज उसी share की कीमत 7,000 रुपे के आसपास है अगर आपने तब 10,000 रुपे के share लिये होते तो आज उसी share की value 1,10,000 रुपे के आसपास होती इतना बड़ा jump सिर्फ because of company ने अपने business को बहुत ही efficiently grow किया है और market ने इस growth को reward किया है अब हर investment तो आपको करोड़ पती नहीं बनाएगी but अगर आप stock market में long term के लिए invest करोगे तो आप ऐसे return expect कर सकते हो look at this example इसमें Sensex 1991 में 1000 रुपे के आसपास था और 2023 तक बढ़कर ये 60,000 पॉइंट से भी जादा हो गया है अगर investing के long term benefits को enjoy करना है तो आपको inflation को beat करना होगा और वो आप तभी कर पाओगे जब आपके returns inflation से जादा होंगे अगर historically देखा जाए तो stock market ने average 10 से 12% के annual returns दिये है जो की जादातर time inflation rate से कहीं जादा होता है ये सिर्फ आपके capital को protect करने में मदद ही नहीं करता बलकि actually इसे grow भी करता है अगर आप stock market में smartly invest करो तो stock market आपको double digit returns भी deliver कर सकता है आप diversified investment कर सकते हो जैसे की mutual funds through SIP जो risk को spread करते है और compounding का benefit भी देते है long term में compounding आपके investment को कई गुना बढ़ा सकता है अब ये तो definitely आपके उपर है या तो आप अपना पैसा बचा कर रख सकते हो और inflation से इसकी value को कम होता हुआ देख सकते हो या फिर आप उसे invest करके grow होता हुआ देख सकते हो So, choice is yours Remember, smart investments से ही सपने सच होते है और हाँ, अगर ready हो तो आज ही अपना investing journey start करो with Samco account opening link description में है check करो और join करो